बॉलिवूर्ट की दिकज एक्टर योशी कपूर ने 30 अपरेल की सुभार दुनिया का अलविदा कह दिया और अब उनकी निधन को एक हफ्ता हो चुका है ऐसे में रिशी कपूर को हर कोई बहुत ही याद करता हुआ नजर आ रहा है जहां एक और उनका पूरा परिवार दुख में डूबा हुआ है तो वही सैलेप्स भी लगाता रिशी कपूर को याद कर नहीं है रिशी कपूर थे ही ऐसे कि हर किसे को हसाते रहते थे इसी बीच रिशिक पूर को याद करते हुए नजर आई है बॉलिवुट की पैमस एक्टरस प्रेंका चोपडा जिहां प्रेंका चोपडा ने रिशिक पूर को याद करते हुए उनके बारे में कुछ खास बातें बताई उन्होंने विशिक पूर को लेकर लिखा उनकी हसी, उनकी सच्चाई, सब कुछ बहुत याद आएगा साथी साथ उन्होंने आगे लिखा कि उन्होंने परदे पर जिस तरह रोमेंस किया उससे आम लोगों को प्यार करना आसान लगने लगा साथी साथ उन्होंने इंस्टेग्राम पर एक स्टूरी को शियर किया है और परैंका ने इसमें लिखा है कि जैसा कि रिशीक पूर के पिता राज कपूर ने मेरा नाम जोकर में कहा था शो नहीं रुपना चाहिए वेल दोस्तों आपको बता दें कि प्रेंका चुपडा ने इस तरीके से अपने दर्द को पया किया है इंस्टेग्राम पर स्टोरी को शेर करते हुए जैसा कि आप सबी जानते हैं कि रिशी कपूर कैंसर की बीमारी का इलाज पुरानी के लिए नियू यॉर्क पहुचे थे और वहां पर भी प्रेंका चुपडा उनसे मिलने पहुची थी इसी बीच अगर बात की जाए यहाँ पर रिशी कपूर के बारे में तो रिशी कपूर करिस्ता हर किसी सेलिप्रिटी से बेहती खास था और लगातर तमाम सेलैप्स उन्हें याद करते हुए नजर आ रहे हैं जहां एक और रिश्यकपूर की पुरानी यादे ताजा हो रही है तो वहीं सेलेप्स भी लगाता उन यादों को लेकर अपने दर्द को उंपया करने हैं हमारी स्कास रिपोर्ट में इतना है तब तक के लिए आप देखते रहें नेक्स्ट नाइन न्यूस